This video is sponsored by 1xbet और ये एक global bookmaker company है जो कि काफी सारी football teams के साथ corporation में है like Barcelona, Liverpool और इस app के अंदर आपको काफी सारे sports और e-sports देखने के लिए मिल जाते हैं जिनको आप credit करकरना काफी सार बोनस कमा सकते हैं और इस app को use करने के लिए सिर्फ आपको sign up करना होगा और मेरे दिये होगे अगर आप promo code से sign up करते हैं तो आपको up to $100 तक का bonus मिलेगा तो bonus पाने के लिए link मैंने comment section में pin करा है तो महाँ से जाकर sign up कर लीजे $100 की बात है बाई तो पहुंच जाएए तो यहाँ पर पूरे $70,000 फोकने के बाद ये वीडियो बन रही है और आपके demand पर जैसे की मैंने पूछा था कि आपको किसकी unboxing देखने है तो आपने मेरे से दो phone के बोला था जिसमें से की एक था अज Vivo Z1X और एक है Realme XT की नेक्स वीडियो देखने के लिए मिल जाएगी इस वीडियो के अंदर हमने unbox करा है Vivo Z1X और साथ साथ unboxing ने इसके अंदर मैंने अपने experience दिया है तो इस वीडियो को पूरा देखना है और ये phone काफी जादा भेंकर है इसका असली सच बताऊंगा मैं इस वीडियो के अंदर तो बने रहे ना अगर आप इस phone को buy करने की सोच रहे ना तो वीडियो को skip बिल्कुल भी मत करना तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज की वीडियो को वीडाउट वेस्टिंग एनी थाइं वाउट आप इस वीडियो को पर प्रॉट कर लेते हैं यहां पर अगर वीडियो चलेगे तो लाइक कर देने कमेंट करकर बताएं करने करें तो नहीं खुला जैसे आख खुलूंगा वाव मतलब क्या ही कहूं फेशनलों काफी ज़्यादा खतरना को और यहाँ पर फिंगर प्रेंट की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी तक मैंने सबसे फास्ट फिंगर प्रेंट सेंसर जो है ना वह रियल्म पड़ते हैं तो एशे पैटर्ण जब आता पीचे से निकल के मतलब मज़ा आ जाता है यार बिल्कुल ऐसे चका चौन सी हो जाती है नजरे लेकिन रुक जाए तहर जाए इसका बैक पैनल पर ग्लास यूज नहीं करा गया है यहां पर प्लास्टिक कर गया लेकिन आप बता न देने की कोशिश करी गई है लेकिन यह प्लास्टिक का ही है मेटल फ्रेम नहीं है यहां पर प्लास्टिक का फ्रेम यूज कर आगया आप देख सकते हैं अब बात करें इसके फ्रेंट की तो 6.38 इंच का सूपर आमुलेट पैनल है और यहां पर आपको इसकोट सेंसेशन ग् 450 निट्स है तो यहां पर इस प्राइस के साफ से यहां पर ब्राइटनस भी आपको ऐसे मस देखने के लिए मिलते हैं मदलब इतना ज्यादा उजाला नहीं है जो आपके खराब कर देगा बट स्टिल आउट्डोर की बात करो तो आउट्डोर में भी काफी अच्छी आपको तरीके से यूज तो नहीं करा बट इस पर आगे की तरफ हलके हलकी स्क्रैच आ चुकी है तो फेस लोग काफी है फिंगर पेंट सेंसर काफी जादा अच्छी है तो टैन आउट ओफ नाइन अभी तक के हिसाब से मैंने इसे दिया है अब बात करते हैं भाई साब इसके फ्र बात करें फोटोज की तो एक तरफ एक तरफ एक तरफ नॉर्मल शोट तो यहां पर आप देख सकते हैं मैं पोट्रेट मोड के बारे में बात बताना चाहूंगा जब भी पोट्रेट मोड में चाहें फ्लैक्शिप डिवाइस से लिए कर दिखाया आपको जब करोना तो पोट्रेट मोड में भी काफी चीज ने फोटो ली गई है बिल्कुल फ्लैक्शिफ वाली फील दी गई है यहां पर और कलर्स भी काफी जादा खतरना काये हुए है आप यहां पर देख सकते हैं तो यहां पर नॉर्मल फोटो को अगर मैं जूम करूंगा तो आप बिल्कुल मैंटेंग कर रहा है वी वो ने तो वी वो थैंक यू अब बात करते हैं इसके पहाड नहीं दिया गया हलका सब थोड़ा सब बंप जो की इस इस से चिप सकता है मेरे दोस्त तो इससे चिपा सकते हैं इसकी सारी कमियों को तो यहां पर आपको हलका सब देखने के इसके इंदर 48MP का कैमरा सेंसर दिया गया है जो चाहो तो और फोटो को देख सकते हैं तो सबसे पहले हैं आपको फोटो दिखाना चाहूंगा धूप में लिए क्योंकि बाइसे जादू नहीं हुए लेकिन ऐसे मेहनत करने पढ़ते है वीडियो के लिए तो दूप में आप पर फोटो ली गई है और यहां पर ओवर एक्सपोज नहीं हो रही लाइट और नैचुरल कलर सा आप देख सकते हैं काफी चित्री किसे मैंटेन करो है ऐसा लग रहा चाय का खेत हो लेकिन बाहिए नोर्मल वह जैसे फुलवारी लगा देता है ना कोलीज में वह यह कोलीज है तो कमेंट नीचे की तरफ है और यहां पर जिन्हों ने मुझे फोटो कैप्चर करके दिना वीवो ने जो बिहाइंड दा कैमरा बंदा बैठा है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलें का इंस्सेग्राम को उसे फॉलो कर सकते हैं तो यहां पर मैं सबसे आप एज डिटेक्शन देख सकते हैं तो यहां पर आफ फोटो देखिए यहां पर जो वाइडर वैब है उसे देख सकते हैं उसकी एज डिटेक्शन इतनी अच्छी तरी किसे निकल कर आ रही है बैक्ग्राउंड बिल्कुल ब्लर है और यहां पर आप अंदाजन नहीं को अगर आप जूम भी करेंगे ने तो डिटेल्स काफी अची आपको देखने के लिए मिल जाती हैं आपर तो दुनिया मुठी में करिए यहां पर कोलिज मुठी में करा हुआ है और 48-megapixel camera sensor का मैं एक्च्वल में आपको यूज दिखाता हूँ एक डॉक की यहां पर फोट सकते हैं इसको और यहां पर यह पोट्रेट मोड में ली गई है और अगर मैं इसे जूम करता हूं तो डिटेल्स भी लूज नहीं होती और मतलब क्या ही कहूं काफी जादे नैचुरल आ रहे हैं और जो बैक्ग्रांड में ओवर एक्सपोज नहीं है और इस से पहले ना मैं सिफ जो कैमरा था वह यहां श्रील्मी एकस का बेटर मांनता था लेकिन वह रियल्मी एकसे भी उपर एक कदम यहां पर बात कर लेता है भी नाइट मोड की तो नाइट मोड में आप फोटो देख सकते हैं और भाई साब यहां पर अगर मैं डिटेल्स की बात कुरू तो ना लेकिन एस फोन के अंदर कि आप रिकोर्ड करते करते वीडियो वाइड एंगल में स्विच हो जाएंगे ना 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 भाई फ्लैक्शिप खरीद उसके लिए वाली ऐसे इन्होंने कहा है साफ-साफ बाइद आप कर सकते हैं लेकिन करते नहीं करते नहीं है तो अभी तक यह यहां पर मैंने अभी तक जितने भी फोन यूज करें स्प्राइज में मैं बता दूं यहां पर काफी स्मूथ पब्जी चलता इसके अंदर और सच में एक पब्जी के लिए स्नैपड्रागन 712 इसके अंदर दिया गया जैसे कि आपको पता ही है और यह फोन हलका सा वों होत से ट्विटर से डाउनलोड कर सकते हैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा कमेंट सेक्शन में पिन करा है यहां पर बैटरी की बात कर लेते तो भाई इस फोन के बताने चाहूंगा मैंने सुबह फोन चार्ज कर रहा था 6 बजे से इस फोन को यूज कर रहा हू है और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको एक्जक बताने कोशिश करूंगा कि 0-100 कितनी दिर में चार्ज होता है और कितने आप पब जी के मैच बजा सकते हैं इसमें बाइद आपके लिए और जो ऐसे फो वोटो घंसा है उसके लिए काफी बैटर फोन है और इन हैं इस फो बेजी जगभाई कर सकते हैं इसके अंतर आपको डार्क मोड भी देखने के लिए मिलता है और साथी साथ इसमें आपको ऐसे आख बचाने के लिए एक आई शील्ड भी दीगे जिसे हम कहते हैं ब्लू फिल्टर कहते हैं तो अगर आपको वीडियो चिले के तो लाइक कर दे बच्छियों को बच्छियों जाइक अच्छियों कीज़ खूएगाई जाएगाई